दूध हमारे देश और कल्चर का एक अटूट हिस्सा है। रबड़ी या पेड़े जैसी मिठाई हो या फिर पनीर, हम इसे कई अलग अलग रूप में देखते आए हैं। जहाँ अधिकतर विदेशी लोग अक्सर लैक्टोस इंटॉलरेंट होते हैं, वहीं हम में से कई लोगों के लिए तो दिन में तीन ग्लास दूध पीना बड़ी आम बात होती है। बस तो ऐसे ही दूध के शौकीन लोगों के लिए हम लेकर आए हैं इंदौरी kesar doodh की ये वीडियो, जिसको पिया तो आपने कई बार होगा, पर आज देखिए कि ये बनता कैसे है। सबसे पहले तो इस बड़े से 100 लीटर के मिक्सर में दूध को ऊपर तक भरा जाता है, जिसके बाद केसर फ्लेवर और प्योर केसर एसेंस इसमें मिलाया जाता है। साथ ही मिक्सर में घूमते हुए दूध नीचे से गर्म भी होता रहता है। यहाँ के ओनर से बात करने पर हमें पता चला कि पूरे दिन में यहाँ लगभग ऐसे तीन बैचेस तैयार होते हैं, यानी 300 से लेकर साढ़े तीन सौ लीटर दूध को खत्म करना यहाँ आने वाले लोगों के लिए केवल एक दिन की बात है। अब बारी है दूध में चीनी डालने की। यहाँ हर 100 लीटर के बैच में 5 किलो चीनी डलती है, यानी एक लीटर दूध में 50 ग्राम चीनी। ये शायद आपको ज्यादा लगे, लेकिन जरा सुनिए, बाजार में मिलने वाली एक लीटर कोल्ड ड्रिंक जिसे हम एकदम से खत्म कर देते हैं, उसमें लगभग 100 ग्राम चीनी होती है। अच्छी तरह से चीनी मिल जाने के बाद गर्म दूध को एक अलग पतीले में निकाल लिया जाता है और फिर एक बड़ी सी कढ़ाई में दोबारा खौलाने के लिए डाल दिया जाता है। ऐसा दूध का पानी जलाने और उसे गाढ़ा करने के लिए करते हैं, जिसके दौरान थोड़ी-थोड़ी देर में इसे करछी की मदद से चलाया भी जाता है ताकि दूध कढ़ाई के तल से लगकर जल ना जाए। बस अब तो हमारा kesar doodh बनकर लगभग तैयार है। बारी है इसे सर्व करने की, जिसके लिए पतीले से पेपर कप में दूध को डाला जाता है और फिर ऊपर से थोड़ी मलाई या रबड़ी ऐड करने के बाद कस्टमर्स को लबालब दूध से भरा ग्लास थमा दिया जाता है। वैसे एक बात मुझे तो बहुत अच्छी लगी कि इन्होंने यहाँ पर कुल्हड़ का इस्तेमाल नहीं किया। कुल्हड़ हम तो एक ही बार इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो जिस खनिज से भरी मिट्टी से बनते हैं वो हर साल नदियों के तट से कम होती जा रही है। इसीलिए हम सभी को कुल्हड़ का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। लेकिन फिलहाल के लिए तो हम आनंद उठाने जा रहे हैं इस इंदौरी केसर मलाई दूध का। वैसे तो आप इसे कभी भी पी सकते हैं, लेकिन सर्दियों में इसे पीने का अलग ही मजा आता है। और इसके लिए आपको देने होंगे मात्र पैंतीस रुपए अगर आप सिर्फ kesar doodh पीना चाहते हैं। और अगर ऊपर से रबड़ी डलवाई तो दाम हो जाएगा पैंसठ यानी कि सिक्सटी फाइव रुपीज।
भाई इसका प्राइस क्या पड़ता है?
सादा दूध है थर्टी फाइव, रबड़ी वाला सिक्सटी फाइव।
अच्छा, मतलब नॉर्मल केसरिया दूध जो है वो थर्टी फाइव का और रबड़ी केसरिया दूध वो सिक्सटी Five है।
थर्टी फाइव with rabri added sixty five.
दुकान का एड्रेस और टाइमिंग आप खुद ही सुन लो।
और आपके शॉप का टाइमिंग क्या है?
टाइमिंग सुबह सात बजे से लेकर रात में बारह बजे तक।
सुबह सात से रात को बारह बजे तक।
हाँ।
और यहाँ का एड्रेस बता दीजिए एक बार।
एड्रेस छावनी लक्ष्मी नारायण दूध डेयरी, कहीं भी पूछ लो, पूरे इंदौर में कोई भी बता देगा आपको।
ओके, तो छावनी लक्ष्मी लक्ष्मी नारायण दूध डेयरी इंदौर।
बिल्कुल।
अब इसे आप चाहें तो घर पे बनाओ, वरना इंदौर निवासी हो या इंदौर आना जाना लगा रहता है तो यहाँ आकर पी कर जाओ। चॉइस आपकी है, लेकिन हाँ, ऐसे ही स्वादिष्ट खाने से भरी वीडियोस के लिए वी आर Foodies को फॉलो करते जाना।